Hello everyone, welcome to Study Tube. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं NCERT science का चैप्टर टू और ये है अम्ल क्षार और लवण यानी कि एसिड Base And Salt. और इस चैप्टर में भी हम लोग देखेंगे 100 MCQ। इससे पहले मैंने चैप्टर वन अपलोड किया है धातु और अधातु का, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। वहाँ आपको NCERT science नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगा, वहीं पे आपको चैप्टर वन भी मिल जाएगा। या फिर आप ये कर सकते हैं कि आप ऊपर में यहाँ पे आपको ऊपर में यहाँ पे एक आई बटन दिखेगा, आप उस पर क्लिक करें तो 100 MCQ करने के बाद ही ये हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा एक ही वीडियो में। और ये वीडियो हर उस एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है जिसमें भी General Science पूछे जाते हैं, क्योंकि सारे ही MCQ NCERT के बुक से तैयार किया गया है। और इन दिनों चल रहे हैं रेलवे परीक्षा 2019 और 2018 में जो हो चुका है रेलवे की परीक्षा, उसमें 95% से भी ज़्यादा सवाल सिर्फ NCERT से पूछा गया है। तो इस लिहाज से भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आने वाले टाइम में जो रेलवे परीक्षा है उसके लिए, और आने वाले टाइम में जो ssc की एग्जामिनेशन है उसके लिए भी, या फिर कोई भी एग्जामिनेशन जो इन फ्यूचर आने वाली है उन सभी के लिए ये वीडियो यूजफुल है अगर उसमें General Science पूछा जा रहा है तो। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सवालों से, अम्ल क्षार और लवण से। पहला सवाल है, अम्ल से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? अम्ल के बारे में बताइए कि कौन सा गलत है। यह स्वाद में कड़वा होता है, ये गलत है। यह स्वाद में खट्टा होता है यानी कि सार होता है। यह स्वाद में खट्टा होता है, ये सही है। यह नीले लिटमस को लाल कर देता है, तो ये भी सही है। क्षार के प्रभाव को खत्म करता है, तो ये भी सही है। हमारा जो ए है ये गलत है। तो ये सारे प्रॉपर्टी, सारे गुण हैं अम्ल के बारे में, ये आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। क्षार से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? अब क्षार के बारे में यानी कि बेस के बारे में बताना है। यह स्वाद में कड़वा होता है, ये सही है। यह स्वाद में खट्टा होता है, ये गलत है। यह लाल लिटमस को नीला कर देता है, तो ये सही है। ध्यान रखिएगा, एसिड क्या करेगा, ये ये ब्लू को रेड करेगा, और जो बेस होगा, क्षार होगा, ये रेड को ब्लू करेगा। अम्ल के प्रभाव को खत्म करता है, तो ये भी सही है, यानी कि हमारा आंसर बी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक संश्लेषित सूचक है? सूचक यानी कि जो अम्ल क्षार का पता लगाए, इंडिकेटर, तो सिंथेटिक इंडिकेटर बोला है, यानी जिसे तैयार किया गया है लैब में। एक होता है प्राकृतिक सूचक, जैसे कि लिटमस, ये लिटमस एक प्राकृतिक सूचक है। हल्दी ये प्राकृतिक सूचक है। लाल पत्ता गोभी ये प्राकृतिक सूचक है। और मिथाइल ऑरेंज ये है हमारा संश्लेषित, जिसे लेबोरेटरी में बनाया गया है। उसके बाद फेनोल्फ्थेलिन, ये भी आप याद रखना, फेनोल्फ्थेलिन ये भी क्या है, सिंथेटिक इंडिकेटर है, यानी कि संश्लेषित सूचक है।
लिटमस विलयन यानी कि लिटमस सोल्यूशन डैश रंग का रंजक होता है। तो लिटमस विलयन ये बैंगनी कलर का होता है, यानी कि पर्पल कलर का होता है। लिटमस डैश लाइकेन के पौधे से प्राप्त किया जाता है, यह किस समूह में आता है? लिटमस जो है ये लाइकेन के पौधे से प्राप्त किया जाता है, तो ये जो लाइकेन का पौधा है ये प्लांट किंगडम के किस ग्रुप से बिलोंग करता है ये पूछा है। पादप जगत के किस समूह से बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है थैलोफाइटा समूह से, ठीक है, थैलोफाइटा डिवीजन से ये बिलोंग करता है लाइकेन का पौधा, जहां से लिटमस को प्राप्त किया जाता है। लिटमस विलयन जब ना तो अम्लीय होता है ना ही क्षारीय होता है तब ये किस रंग का होता है? लिटमस विलयन ना तो अम्लीय हो ना क्षारीय हो तब ये होता है बैंगनी कलर का, पर्पल कलर का। अगर लिटमस विलयन अम्लीय हो तब ये होगा लाल कलर का, अगर लिटमस विलयन क्षारीय हो तब होगा ये नीला रंग का। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप अच्छे से ध्यान में रखना। अम्लीय होगा तो लाल और क्षारीय होगा तो नीला, और जब ना ही अम्लीय हो ना ही क्षारीय हो तब बैंगनी कलर का होगा। ऐसे पदार्थ को क्या कहते हैं जिसके गंध से अम्लीय या क्षारीय प्रकृति का पता चलता है? यानी ये ऐसे पदार्थ होते हैं जिसका गंध अम्लीय प्रकृति में और क्षारीय प्रकृति में अलग-अलग होता है। किसी में ज़्यादा होगा, मान लो किसी माध्यम अम्लीय प्रकृति है तो उसमें ज़्यादा होगा, क्षारीय में कम होगा, या फिर क्षारीय में ज़्यादा होगा तो किसी में होगा ही नहीं। इस तरह से ये पता लगा लेता है कि कहाँ पे अम्लीय प्रकृति पाया जा रहा है, माध्यम पाया जा रहा है, कहाँ पे क्षारीय माध्यम है। तो इस तरह के पदार्थ को हम लोग बोलते हैं गंधीय सूचक, ठीक है, ऑल फैक्ट्री, ऑल फैक्ट्री इंडिकेटर्स। अम्ल क्षार से अभिक्रिया कर डैश बनाता है और हाइड्रोजन गैस निकालती है। अम्ल क्षार से अभिक्रिया कर क्या बनाता है और हाइड्रोजन गैस निकालती है? ये लवण बनाता है, यानी कि सॉल्ट। एसिड बेस ये आपस में रिएक्शन करेगा और सॉल्ट का निर्माण करेगा, साथ में हाइड्रोजन गैस यहाँ पे रिलीज होती है। एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हो, यहाँ पर एसिड HCl ले लो, बेस ले लो सोडियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ से क्या बना NaCl, और यहाँ पर रिलीज होती है, इवॉल्व होती है हाइड्रोजन गैस। जब धातु के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट अम्ल से अभिक्रिया करते हैं तब लवण और जल के साथ कौन सी गैस उत्पन्न होती है? धातु के कार्बोनेट के तौर पे आप क्या ले सकते हो? आ, सोडियम कार्बोनेट ले सकते हो, ये सोडियम कार्बोनेट है। ये क्या करेगा, HCl से मान लो रिएक्शन करेगा, बोला है अम्ल से अभिक्रिया करता है, और क्या बनाएगा, सॉल्ट बनाएगा। तो सॉल्ट के तौर पर NaCl बनेगा, साथ में बनेगा वाटर और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। और सेम फंडा होगा बाइकार्बोनेट के केस में, यहाँ भी सेम प्रोडक्ट आएगा NaCl, H2O, CO2। याद रखिएगा बैलेंस नहीं है, बैलेंस अगर करेंगे तो सबके बगल में जो स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट होगा वो अलग-अलग आएगा, इस केस में कुछ और आएगा, इस केस में कुछ और आएगा, तो बैलेंसिंग पे मैं नहीं जा रहा हूँ बिल्कुल भी। तो आपने देखा कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आप ध्यान में रखना। कार्बन डाइऑक्साइड हमारा राइट आंसर होगा।
चूने के पानी से डैश गैस प्रवाहित करने पर यह दूधिया हो जाता है। चूने का पानी बोले तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को चूना का पानी बोलते हैं। तो जब इससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित की जाती है तब ये बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, वाइट पीपीटी, और ये वाइट होता है इसलिए हम बोलते हैं कि यह दूधिया कलर का हो जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड हमारा राइट आंसर है। कार्बन डाइऑक्साइड जहरीला गैस नहीं है, ना ये जलता है ना ही जलने में सहायता सहायता करता है, हेल्प करता है। चूने के पानी से अत्यधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर डैश बनता है। मैंने अभी आपको बताया चूने के पानी यानी कि स्लैक्ड लाइम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ रिएक्शन करता है तब बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट। ये सॉलिड होता है और ये वाइट पीपीटी होता है, यानी कि वाइट पीपीटी का मतलब समझ रहे हो? पीपीटी कहने का मतलब ये जल में घुलनशील नहीं है, ये अगर आप जल में डालोगे तो ये नीचे बैठ जाएगा बॉटम पे। और इसी के कारण हम बोलते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के कारण ही हम बोलते हैं कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर यह दूधिया कलर का हो जाता है, क्योंकि ये कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है। बोला यहाँ पर यह है कि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ एक्सेस में है, यानी कि ज़्यादा अमाउंट में है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन करेगा और सारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड खत्म हो चुका है, कार्बन डाइऑक्साइड बना चुका है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस में ये अभी बचा हुआ है। तो अब क्या होगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड जो कैल्शियम कार्बोनेट बना है इसके साथ रिएक्शन करेगा और आगे क्या बनाएगा, ये बनाएगा कैल्शियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, calcium bicarbonate C A H C O three का होल ट्वाइस है और ये वाटर सोल्यूबल है, ये जल में घुलनशील है। जो कैल्शियम बाइकार्बोनेट था, जो कैल्शियम कार्बोनेट था ये जल में घुलनशील नहीं था, ये जल में घुलनशील है। तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट हमारा राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन कैल्शियम कार्बोनेट का विविध रूप है? कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री, इसी को हम लोग लाइम स्टोन भी बोलते हैं, इसी को हम लोग चौक भी, चौक बोलते हैं और इसी को हम मार्बल बोलते हैं। चौक जिसे हम, जिससे हम बोर्ड पर लिखते हैं। तो उपर्युक्त सभी हमारा राइट आंसर होगा। ए ओ टी कहने का मतलब ऑल ऑफ द एबव. अम्ल और क्षारक अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, इसे डैश कहा जाता है। एसिड बेस रिएक्शन करता है, सॉल्ट वाटर बनाता है, तो इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया यानी कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। धातु ऑक्साइड अम्ल के साथ अभिक्रिया करके सॉल्ट बनाता है, साथ में जल बनाता है, अतः धात्विक ऑक्साइड को डैश भी कहते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताता हूँ। मान लो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड है, धातु ऑक्साइड बोल रखा है तो मैग्नीशियम धातु है और इसका ऑक्साइड मैग्नीशियम ऑक्साइड। यहाँ से मैंने इसका रिएक्शन करवा दिया एच सी एल से, अम्ल के साथ, ये अम्ल बोल रखा है, तो ये बनाएगा सॉल्ट, सॉल्ट बनाएगा ये मैग्नीशियम डाइक्लोराइड M G C L two साथ में एच टू ओ। और हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा कि एसिड बेस से रिएक्शन करेगा और बनाएगा सॉल्ट प्लस वाटर, तो ये तो सॉल्ट बना, साथ में यहाँ एसिड भी है, लेकिन यहाँ बेस के जगह पर मैग्नीशियम ऑक्साइड है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है ये बेस की तरह बिहेव किया, एक क्षारक की तरह बिहेव किया, तभी तो ये क्षारक अम्ल से अभिक्रिया करके सॉल्ट वाटर बनाया। इसीलिए हम बोलते हैं कि ये जो मैग्नी धातु के ऑक्साइड होते हैं ये क्षारकीय प्रकृति के होते हैं, बेसिक होते हैं। जब कॉपर ऑक्साइड तनु HCl के साथ यानी कि डाइल्यूट HCl के साथ अभिक्रिया करता है तब यह विलयन नील हरित रंग का हो जाता है। यह डैश बनने के कारण होता है, यह कॉपर क्लोराइड बनने के कारण होता है। कॉपर ऑक्साइड तो आप यहाँ पर ले सकते हो CuO या फिर ये क्यूप्रिक ऑक्साइड है, आप चाहे तो क्यूप्रस ऑक्साइड भी ले सकते हो। उसके साथ क्या लिया, डाइल्यूट HCl, dilute HCl, तब यहाँ पर बनेगा CuCl plus water. ये, ये क्या धातु का ऑक्साइड है तो ये बेस होगा और ये हो गया एसिड। तो बेस और एसिड आपस में रिएक्शन किया, ये बनाया सॉल्ट और ये बनाया वाटर। तो ये जो कॉपर क्लोराइड बना इसी के कारण जो विलयन है ये हो गया ब्लू ग्रीन। अधात्विक ऑक्साइड डैश होते हैं, अब तक आपको अच्छे से रट गया होगा, अधात्विक ऑक्साइड अम्लीय होते हैं। विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह डैश द्वारा होता है। विलयन में, सॉल्यूशन में, तो किसी भी विलयन में धारा का प्रवाह तभी होता है जब उसमें क्या होते हैं, आयंस होते हैं, पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस। जैसे कि प्योर वाटर, अगर प्योर वाटर है तो उसमें विद्युत का चालन, तो उससे विद्युत का चालन नहीं होता है। लेकिन अगर हम इसमें नमक डाल दें, NaCl डाल दें, तो जैसे ही ये जल में जाएगा ये आयंस बनाएगा Na प्लस और Cl माइनस, और हमें यही चाहिए। अगर आयंस बन गया तब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगा। तो विलयन में तो आयंस चाहिए, तो ये हमारा राइट आंसर है। मुक्त इलेक्ट्रॉन्स किस में चाहिए, ये चाहिए कंडक्टर्स में। और मुक्त इलेक्ट्रॉन और होल ये किस में चाहिए, ये चाहिए सेमीकंडक्टर्स में। तो ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है। कंडक्टर्स में करंट का फ्लो करवाता है मुक्त इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, और सेमीकंडक्टर में free electrons and hole holes, और किसी सोल्यूशन के लिए आयंस। निम्नलिखित में से किसका विलयन विद्युत चालन नहीं करेगा? सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl, glucose C6H12O6 और अल्कोहल। अल्कोहल में आप कोई भी ले सकते हो, मेथनॉल ले सकते हो, इथेनॉल ले सकते हो, कोई भी ले सकते हो। तो सल्फ्यूरिक अम्ल बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड है, HCl strong acid है, जैसे जल में जाएगा ये आयंस में टूट जाएगा। अगर आयंस में टूट गया तो ये विद्युत का चालन करेगा। लेकिन ग्लूकोज और अल्कोहल ये आयंस में नहीं टूटते, इसके कारण ग्लूकोज और अल्कोहल का जो विलयन होगा ये विद्युत का चालन नहीं करेगा। यानी तीन और चार हमारा राइट आंसर, सी इसका करेक्ट आंसर। इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ध्यान में रखिएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? क्षारकीय विलयन विद्युत का चालन करते हैं, बिल्कुल करते हैं। अम्लीय विलयन भी, क्षारकीय विलयन भी विद्युत का चालन करेंगे अगर वो आयंस बना रहा है तो, तो ये सही है। अम्ल केवल जलीय विलयन में ही आयन उत्पन्न करते हैं, तो ये भी सही है। एक्वस सोल्यूशन होना चाहिए। आपने सुना होगा कि अम्ल जो होता है वो एक्वस सोल्यूशन में H प्लस देता है, तो ये एक्वस सोल्यूशन का मन कहने का मतलब होता है कि उसमें पानी है, और भी हो सकता है कंपोनेंट, लेकिन उसमें पानी भी है। हाइड्रोजन आयन जल में स्वतंत्र रूप में नहीं रह सकते, तो ये भी सही है। हाइड्रोजन आयन, जो हाइड्रोजन आयन किसको बोलते हैं? H प्लस को बोलते हैं। जैसे मान लो इसमें पानी है, पानी है यानी कि वाटर है, इसमें मैंने डाला HCl, जैसे HCl डाला ये H प्लस बनाया। अब खासियत ये होता है कि H प्लस स्वतंत्र रूप में नहीं रह सकता, ये H प्लस अकेला नहीं रहता, ये तुरंत क्या करेगा, ये H2O मॉलिक्यूल के साथ, पानी का जो H2O मॉलिक्यूल है इसके साथ ये कंबाइन हो जाएगा और बना लेगा H3O plus. H3O plus इसे हम बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन। हाइड्रोनियम आयन याद रखिएगा, H प्लस को हाइड्रोजन आयन, H3O प्लस को हाइड्रोनियम आयन, तो ये सही है। सभी क्षारक जल में घुलनशील होते हैं, तो ये गलत है। सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते हैं, और जो क्षारक, जो बेस जल में घुलनशील होते हैं उसे हम लोग अल्कली बोलते हैं, उसे हम लोग क्षार बोलते हैं। जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं या डैश होता है। तो जो यहाँ पे क्षार आएगा, सॉरी ये जो क्षार है इसे हम लोग इंग्लिश में अल्कली बोलते हैं, और ये जो क्षारक है इसे हम लोग बेस बोलते हैं। तो जो बेस जल में घुल गया उसे हम अल्कली बोलेंगे, और इसका कुछ खासियत होता है, प्रॉपर्टी होता है, जैसे कि स्पर्श में साबुन जैसा होता है, स्वाद में कड़वा होता है, प्रकृति में संक्षारक होता है, तो उपर्युक्त हमारा राइट आंसर होगा। क्षारक जल में डैश उत्पन्न करते हैं, क्योंकि क्षारक है, बेस है, तो ये OH माइनस देगा, एसिड H प्लस देगा, एसिड H प्लस देगा या फिर H3O प्लस, दोनों में से आप कोई भी बोल सकते हो, दोनों ही सही होगा। दीपक प्रयोगशाला में जल में सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाने जा रहा था, तभी उसके शिक्षक ने उसे सावधान किया और कहा कि मजबूत अम्ल या क्षारक को हमेशा जल में धीरे धीरे और लगातार हिलाते हुए मिलाना चाहिए, क्योंकि जल में अम्ल या क्षारक के घुलने की घुलने की प्रक्रिया अत्यंत डैश होती है। ये होती है ऊष्माक्षेपी। ऊष्माक्षेपी को हम लोग बोलते हैं एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक। और एक होता है ऐसा रिएक्शन जिसमें हीट चाहिए होता है, इसे हम लोग बोलते हैं एंडोथर्मिक। सवाल ये कह रहा था कि ये कहना चाह रहा है कि ये अगर जल है, अगर आप चाहते हो इसमें एसिड मिलाना, जैसे कि एच एन ओ थ्री हो गया, जैसे कि एच टू एस ओ फोर हो गया, ये सब स्ट्रॉन्ग एसिड, अगर आप चाह रहे हो कि इसमें एसिड मिलाना तो आप धीरे धीरे मिलाओ और किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज करके इसे आप हिलाते रहो, यानी जिस तरह से हम चीनी डाल करके पानी में उसको चम्मच से हिलाते हैं, ठीक वैसे ही धीरे धीरे इसको हिलाना है और धीरे धीरे ये अम्ल को, ये एसिड को वाटर में ऐड करना है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब एसिड और वाटर में रिएक्शन होता है तो ये एक्सोथर्मिक होता है, यहाँ से हीट निकलती है और पानी के पास एक अच्छा खासा गुण होता है हीट को सोखने का, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको धीरे धीरे डालना है और हिलाते हुए डालना है। कभी भी ये सजेस्ट नहीं किया जाता कि इसमें अगर एसिड हो, जैसे कि एच टू एस ओ फोर ले लो, एच एन ओ थ्री ले लो, स्ट्रॉन्ग एसिड, और इसमें हम पानी मिलाएं, ये कभी भी सजेस्ट नहीं किया जाता। ऐसा करना काफ़ी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि जब आप अम्ल में पानी डालोगे तो यहाँ भी क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में हीट रिलीज होगी, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में हीट रिलीज होगी, यानी कि ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा। और एसिड के पास उतना अच्छा गुण नहीं होता कि ये हीट को सोख ले। पानी के पास होता है तो कोई दिक्कत नहीं था, यहाँ भी दिक्कत है, लेकिन धीरे धीरे अगर डाला जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर यहाँ डालना स्टार्ट कर दिया तो एसिड के पास अच्छा गुण नहीं है कि ये हीट को सोख पाए, और ऐसे में क्या होगा, ये हीट के कारण अगर ये कांच का बर्तन है तो ये टूट सकता है और ये एसिड छलक करके बाहर आ सकता है, जिसे हाथ या फिर शरीर अगर गिर गया तो ये जल सकता है। तो इसीलिए ये नहीं करना चाहिए। अम्ल में कभी भी पानी नहीं मिलाना चाहिए, हमेशा पानी में अम्ल मिलाना चाहिए। जल में अम्ल या क्षारक मिलाने पर आयन की सांद्रता में प्रति इकाई आयतन में कमी हो जाती है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसे तनुकरण कहा जाता है, यानी कि डाइल्यूशन। डाइल्यूशन एक चीज आप ध्यान रखो कि डाइल्यूशन करने पर डाइल्यूशन करने पर H plus का कंसंट्रेशन या फिर OH माइनस का कंसंट्रेशन डिक्रीज करता है। ये ठीक वैसे ही है जैसे कि पहले 10 किलो अनाज 10 लोग मिलकर खाता था, अब 10 किलो अनाज 20 लोग मिलकर खाता है। तो ऐसे में सबके हिस्से के लिए अनाज में कमी आ गई। ये वही चीज़ है यहाँ पर। मान लो मैं एक मोल HCl ले रहा हूँ, एक मोल मैंने क्या ले लिया, HCl ले लिया, और मैंने ले लिया एक लीटर पानी। तो ये HCl को जब मैं पानी में डालूंगा तो H plus मिलेगा। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने मान लो ले लिया दो लीटर पानी। अब एक मोल HCl मैंने यहाँ भी डाला तो यहाँ भी H plus का जो संख्या होगा ये सेम ही मिलेगा, लेकिन मैंने क्या कर दिया, पानी दो लीटर कर दिया, यानी यूनिट वॉल्यूम में जो H plus का संख्या है ये कम हो गया। या फिर इसके जगह पर आप ले सकते हो सोडियम हाइड्रोक्साइड, कोई बेस ले लो तो यहाँ पे OH माइनस आ जाएगा, यहाँ भी OH माइनस आ जाएगा। तो OH माइनस का संख्या या फिर H plus का संख्या तो उतना ही रहेगा, लेकिन पानी का वॉल्यूम ज़्यादा होने से यूनिट वॉल्यूम में H plus OH minus का संख्या घट जाएगा। इसीलिए हम बोलते हैं कि डाइल्यूशन करने पर H plus या फिर OH माइनस का जो कंसंट्रेशन होता है, सांद्रता होता है, ये घट जाता है।
अगर किसी विलयन का पीएच सात से अधिक है, इसका मतलब विलयन में आपको पता होगा पीएच अगर सात है तो हम बोलते हैं कि न्यूट्रल है, पीएच अगर सात से कम है तो एसिडिक है, पीएच अगर सात से ज़्यादा है तो बेसिक है, क्षारीय है। तो जितना अच्छा एसिड उतना ज़्यादा वो H प्लस देगा, जितना अच्छा बेस उतना ही ज़्यादा ये OH माइनस देगा, OH माइनस यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन। तो अब देखो सात से अधिक है, सात से अधिक है तो ये कहाँ आएगा, ये हो जाएगा बेसिक, यानी कि OH माइनस ज़्यादा देगा। तो हाइड्रोनियम आयन की संख्या अधिक है तो ये गलत है, हाइड्रोजन आयन की संख्या अधिक है तो ये दोनों सेम चीज़ें हैं, हाइड्रोनियम आयन बोल दे या हाइड्रोजन आयन बोल दे, आपको इसमें बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ये दोनों सेम चीज़ है, है अलग अलग लेकिन बताता एक ही चीज़ है। हाइड्रोक्साइड आयन की संख्या अधिक है, ये हमारा सही है, सी हमारा राइट आंसर है। हाइड्रोजन हाइड्रोक्साइड आयन की संख्या कम है, ये गलत है, सी इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन असत्य है? अधिक H प्लस आयन देने वाला अम्ल प्रबल अम्ल होते हैं, तो ये सही है। जितना अच्छा एसिड होगा वो टूट कर उतना ही H प्लस देगा एक्वस सॉल्यूशन में। अधिक OH आयन देने वाला अम्ल क्षारक देने वाले क्षारक प्रबल क्षारक होते हैं, तो ये भी सही है। जितना अच्छा बेस होगा वो उतना ही ज़्यादा OH माइनस आयन देगा एक्वस सॉल्यूशन में, जलीय विलयन में। कम H प्लस आयन देने वाला अम्ल प्रबल होते हैं, ये गलत है, सी इसका राइट आंसर है। कम OH माइनस आयन देने वाले देने वाले क्षारक दुर्बल क्षारक होते हैं, ये सही है। निम्नलिखित में से कौन एक कमजोर अम्ल है? तो H C L, H N O three, H two S O four, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, मजबूत अम्ल है, और ये है एसिटिक एसिड, बी इसका राइट आंसर है। ये कमजोर अम्ल है, यानी ये टूटेगा तो H प्लस देगा लेकिन बहुत ही कम। अगर एसिटिक एसिड को जल में डाला जाए तो बहुत सारा एसिटिक एसिड का अणु होगा, मॉलिक्यूल्स होंगे, उसमें से बहुत सारा टूटेगा, बहुत सारा नहीं टूटेगा, बहुत ही कम टूटेगा और बहुत सारा नहीं टूटेगा। नहीं टूटेगा का मतलब H प्लस नहीं देगा। लेकिन HCl को जैसे ही डालोगे मैक्सिमम HCl, HCl का जो मॉलिक्यूल होगा वो H प्लस Cl माइनस में टूट जाएगा। निम्नलिखित विलयन और पीएच में सही सेट चुने, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। जठर रस का पीएच 1.2 होता है, ये सब लगभग में चल रहा है, एग्जैक्ट नहीं, लगभग अबाउट। नींबू का रस pH 2.2, milk of magnesia pH 10, sodium hydroxide pH 2। तो डी हमारा राइट आंसर है। सोडियम हाइड्रोक्साइड एक बहुत ही मजबूत क्षार होता है, स्ट्रॉन्ग बेस होता है, इसका पीएच होता है 14। हमारा शरीर किस पीएच परास के बीच कार्य करता है? तो हमारा जो बॉडी फंक्शन करता है ये 7 टू 7.8। हमारे ब्लड का पीएच होता है 7.4, ये आपको याद रखना है। अम्लीय वर्षा का पीएच मान डैश से कम होता है। अगर वर्षा का पीएच मान 5.6 से कम हो जाए तब हम इस वर्षा को बोलते हैं अम्लीय वर्षा, यानी कि एसिड रेन। तो एसिड रेन का पीएच जो है 5.6 से कम होता है।
शुक्र ग्रह का वायुमंडल डैश के मोटे श्वेत और पीले बादलों से बना है। ये हो जाएगा हाँ सल्फ्यूरिक अम्ल डी, ठीक है, H two S O four, इसीलिए वहाँ लाइफ पॉसिबल नहीं है। अपच की स्थिति में हमारा उदर अत्यधिक मात्रा में कौन सा अम्ल उत्पन्न करता है जिससे उदर में दर्द और जलन का अनुभव होता है? हमारे पेट में खाना को पचाने में एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सहायता करता है, लेकिन जब हमारे पेट में खाना नहीं पचता है तब यही एच सी एल ज़्यादा अमाउंट में बनने लगता है, जिससे हमारे पेट में दर्द और जलन का अनुभव होता है। तो ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारा राइट आंसर है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे पेट में जो पेप्सिन एंजाइम होता है इसको एक्टिवेट करता है ताकि ये पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टॉन्स में तोड़े। साथ में ये एच सी एल जो हमारे पेट में बैक्टीरिया वगैरह होता है जो खाने के साथ चलाता है उसको भी मार गिराता है, क्योंकि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ये ज़्यादा एसिडिक मीडियम को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, ये उसमें ज़िंदा नहीं रह पाएगा। और एच सी एल तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसमें बैक्टीरिया कैसे ज़िंदा रह पाएगा? तो ये बैक्टीरिया को मार गिराने और पेप्सिन को एक्टिवेट करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होता है। लेकिन यही जब ज़्यादा बन जाए तब ये पेट में दर्द और जलन का फीलिंग देता है। तो इसे ख़त्म करने के लिए हम लोग एक बेस का यूज करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं एंटासिड। एंटासिड के रूप में हम लोग मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ले सकते हैं। ये क्या करेगा, ये बेस है तो जो जरूरत से ज़्यादा एसिड बन गया हुआ है उसके साथ रिएक्शन करेगा और उसके इफेक्ट को ख़त्म कर देगा, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन करके, उदासीनीकरण अभिक्रिया करके। अपच के उपचार के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है? तो ये क्या हो जाएगा, एंटासिड। एग्जाम्पल याद रखना, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यूज किया जाता है। इसके अलावा और भी एंटासिड्स आते हैं, लेकिन आपके बुक में मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दे रखा है, इसीलिए आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है। इसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं, milk of magnesia, magnesium hydroxide. मुंह का पीएच जब डैश से कम हो जाता है तब दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। तो जो हमारा दांत होता है ये बना होता है कैल्शियम फॉस्फेट का, C A three P A four का होल ट्वाइस इंपॉर्टेंट है ये। ये कैल्शियम फॉस्फेट ये जल में घुलनशील होगा या नहीं होगा बताइए? ये वाटर सॉल्यूबल है या नहीं है? बिल्कुल नहीं है। अगर वाटर सॉल्यूबल होता तो जैसे हम पानी में डालते तो घुल जाता, सारा दांत तो ऐसे ही खत्म हो जाता। ये वाटर सॉल्यूबल नहीं है, लेकिन हाँ आप बोल सकते हैं इसमें जंग लगता है, यानी कि इसका संक्षारण होता है, संक्षारण होता है। ये संक्षारण कब होता है? जब हमारे मुंह का पीएच 5.5 से कम हो जाता है, ठीक है, 5.5 से कम हो जाता है। इससे ज़्यादा हमारा मुंह का पीएच होना चाहिए ताकि हमारा दांत सही सलामत रह सके। ये 5.5 से कम कैसे होगा? हम जो खाना खाते हैं, कुछ खाना जो बच जाता है, दांतों में कहीं फंस गया या किसी तरह से रह गया, तो उस खाना को हमारे मुंह के अंदर जो बैक्टीरिया होता है उसे तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ करके एसिड बना देता है। अगर बार बार हमारे मुंह में एसिड बनना बनते रहेगा तो क्या होगा? हमारे मुंह का पीएच कम हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे एसिडिक नेचर बढ़ता है पीएच क्या हो जाता है, घटता है।
तो एसिड बनने के कारण, लगातार एसिड बनने के कारण पीएच का मान कम हो जाएगा पाँच दशमलव पाँच से। तो ऐसे में जो हमारे दांत है उसमें संक्षारण होना स्टार्ट हो जाएगा और धीरे धीरे हमारा दांत का क्षय स्टार्ट हो जाएगा, डीके करने लगेगा, दांत झड़ने लगेगा। इसीलिए हम लोगों को दिया जाता है टूथपेस्ट। जो टूथपेस्ट होता है ये एक बेस होता है, बेसिक होता है ये, और ये बेस हमारे मुंह में जो जरूरत से ज़्यादा अम्ल बन गया है उसके साथ रिएक्शन करेगा और उसके इफेक्ट को ख़त्म कर देगा। इसीलिए हमें टूथपेस्ट करना चाहिए ताकि हमारे मुंह का पीएच जो है बैलेंस रहे। टूथपेस्ट में फ्लोरीन कंपाउंड डाला जाता है, ये भी आप ध्यान में रखना। टूथपेस्ट में फ्लोरीन कंपाउंड डाला जाता है, जैसे कि सोडियम फ्लोराइड हो गया। दांतों का इनेमल किससे बना होता है, जो कि शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। तो जो दांतों का एनेमल होता है ये शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। ये कैल्शियम फॉस्फेट, जो अभी मैंने आपको फॉर्मूला लिखकर दिखाया था, C A three P O four का होल ट्वाइस। मधुमक्खी और नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? नेटल ये प्लांट है, तो मधुमक्खी या फिर नेटल के डंक में पाया जाता है मेथनोइक अम्ल। कभी मान लो एग्जाम में मेथनोइक ना मिल करके फॉर्मिक अम्ल मिल जाए, यानी कि फॉर्मिक एसिड मिल जाए, तो ज़्यादा टेंशन मत लेना। ये मेथनोइक अम्ल, मेथनोइक एसिड, ये आईयूपीएसी नेम है और फॉर्मिक एसिड ये कॉमन नेम है और इसका फॉर्मूला होता है एच सी ओ ओ एच। तो ये एक ही चीज़ है, फॉर्मिक एसिड या फिर मेथनोइक एसिड। फार्मूला आप ध्यान में रख सकते हैं, एक कार्बन वाला ये एसिड होता है। एसिटिक एसिड ये सिरका में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड सारे खट्टे पदार्थों में जैसे कि नींबू हो गया, संतरा हो गया, टार्टरिक एसिड ये इमली में पाया जाता है। मधुमक्खी द्वारा डंक मारे गए अंग में जलन और दर्द अनुभव होता है। इससे आराम पाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? आप में से बहुतों को डंक मारा भी होगा, तो इसके प्रभाव को खत्म करने के लिए जहाँ पे जलन और दर्द होता है वहाँ बेकिंग सोडा का यूज किया जाता है। ध्यान में रखिएगा, बेकिंग सोडा। डॉक पौधों की पत्तियों की प्रकृति कैसी होती है? अभी हम लोगों ने देखा नेटल, इसके डंक में क्या होता है? फॉर्मिक एसिड होता है। लेकिन डॉक पौधे की पत्ती ये क्षारीय प्रकृति की होती है, यानी कि ये जहाँ पे आपके बॉडी पे, बॉडी के जिस हिस्से पे इसका डंक लगा है वहाँ पे आपका जलन महसूस होगा, दर्द महसूस होगा। वहाँ पे अगर आप इस पत्तियों को रगड़ लें तब ये जो एसिड का प्रभाव है ये खत्म हो जाएगा। ये क्षार से रिएक्शन करेगा और इसका प्रभाव कम हो जाएगा या फिर बोल सकते हैं खत्म हो जाएगा। तो एक तो पौधा है नेटल जो कि अम्लीय प्रकृति का है और एक पौधा है डॉक जो कि क्षारीय प्रकृति का है। निम्नलिखित में से आ, से सही सेट चुने, आई थिंक सही सेट ही चुने। तो टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता है, इमली में टार्टरिक अम्ल होता है, सही है, सिरका में एसिटिक अम्ल होता है, खट्टे दूध में क्या होता है, लैक्टिक अम्ल।
ये वही लैक्टिक अम्ल है जो हमारे मसल्स में अगर इकट्ठा होने लगे तो थकान और दर्द की अनुभव दिलाता है। तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ लिख दो, ये गलत सेट हमें चुनना चाहिए, चुनना था, गलत सेट चुने। हम भोजन में कौन सा लवण खाते हैं? हम भोजन में क्या खाते हैं? Sodium chloride. सोडियम क्लोराइड किससे बना होता है सोडियम क्लोराइड? ये बनता है स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग HCl से, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत प्रवाहित करने पर निम्न में से क्या उत्पन्न होता है? तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पिछले साल पूछा गया था 2018 में, एग्जैक्ट यही लाइन पूछा गया था आपके एनसीईआरटी से उठा करके। तो सोडियम क्लोराइड का ये जलीय विलयन है, यानी कि एक्वस सॉल्यूशन है, यहाँ से क्या पास, पास करवाया गया? करंट। तो बनता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन गैस, साथ में क्लोरीन गैस। तो NaOH, Cl2, H2, इनमें से सभी राइट आंसर। निम्न में से किसके लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है? साबुन और अपमार्जक बनाने में, कागज बनाने में, कृत्रिम फाइबर बनाने में, इनमें से सभी इसका राइट आंसर। विरंजक चूर्ण का निर्माण किससे होता है? कली चूना और क्लोरीन। कली चूना बोले तो कैल्शियम ऑक्साइड, शुष्क बुझा चूना और क्लोरीन, बुझा चूना बोले तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो यही हमारा राइट आंसर है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस CL2, ये हमें बना कर दे देगा CaOCl2। ये होता है विरंजक चूर्ण, ब्लीचिंग पाउडर। बी इसका राइट आंसर। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो ये हो जाएगा CaOCl2। विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है वस्त्र उद्योग और कागज की फैक्ट्री में, सही है। जल के, जल को जीवाणु मुक्त करने के लिए, तो ये भी सही है। रासायनिक उद्योग में एक उपचायक के रूप में, यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में, तो ये भी सही है, क्योंकि इसके पास ऑक्सीजन है तो ये ऑक्सीजन को दे सकता है। इनमें से सभी इसका राइट आंसर है। विरंजक चूर्ण को जब जल में डालेंगे तो ये क्लोरीन गैस उत्पन्न करता है, और ये क्लोरीन गैस जल में जो जीवाणु होते हैं उसे मारने में सहायक होता है। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3। सोडियम क्लोराइड, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया के आपस में अभिक्रिया से क्या उत्पन्न होता है? ये उत्पन्न होता है अमोनियम क्लोराइड और सोडियम बाइकार्बोनेट। ए इसका राइट आंसर है। अच्छे से इस क्वेश्चन को याद कर लो। अमोनियम क्लोराइड बनेगा और सोडियम बाइकार्बोनेट बनेगा। ये वही अमोनियम क्लोराइड है जिसको अगर आप गर्म करना स्टार्ट करें तो यह डायरेक्ट सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे कि कपूर, कैम्फर गर्म करते हो तो सॉलिड से डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाता है, बिना लिक्विड स्टेट में, बिना द्रव अवस्था में आए ही। तो उसमें से एक सोडियम क्लोराइड भी है, सॉरी अमोनियम क्लोराइड भी है। खाना पकाते समय जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है तब कौन सी गैस उत्पन्न होती है? बेकिंग सोडा बोले तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट।
इसका यूज किया जाता है खाना बनाने में। तो इसको जब गर्म किया जाएगा, हीट किया जाएगा, तब यहाँ से बनता है सोडियम कार्बोनेट, साथ में CO2। तो कार्बन डाइऑक्साइड इसका राइट आंसर है। यही कार्बन डाइऑक्साइड ब्रेड को या फिर केक को स्पॉन्जी या फिर सॉफ्ट बनाता है और ब्रेड को या फिर केक को फुलाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है कि ब्रेड और केक को फुलाने में, स्पॉन्जी बनाने में कौन सी गैस सहायक होती है। बेकिंग पाउडर निम्नलिखित में से किसका मिश्रण होता है? बेकिंग पाउडर ये आ, बेकिंग सोडा और टार्टरिक अम्ल का मिश्रण होता है। ठीक है, बेकिंग सोडा और टार्टरिक अम्ल, ये वही टार्टरिक अम्ल है जो इमली में पाया जाता है। बेकिंग पाउडर को जब गर्म किया जाता है या जल में मिलाया जाता है तब निम्न अभिक्रिया होती है। ये सोडियम बाइकार्बोनेट H plus को एक्सेप्ट करेगा, यहाँ पे क्या बनाएगा, साथ में पानी और अम्ल का सोडियम लवण। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया बेकिंग सोडा को जब गर, जब गर्म करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। तो बी इसका राइट, सी इसका राइट आंसर। बेकिंग पाउडर का भी यूज किया जाता है खाना बनाने में, जिस तरह से बेकिंग सोडा का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है, बेकिंग सोडा का उपयोग किसमें किया जाता है? सोडा अम्ल अग्निशामक में, सही है। एंटासिड के संघटक के रूप में एंटासिड बनाने में बेकिंग सोडा का यूज किया जाता है, सही है। पाव रोटी या केक को फुलाने में, फुलाने और स्पॉन्जी बनाने में, तो बेकिंग सोडा को जब बेकिंग सोडा को खाना बनाने वाले पदार्थों में डाला जाता है तब उस समय खाना बनाते समय हीट तो करना ही पड़ता है। तो बेकिंग सोडा ये क्या बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट और CO2 gas यहाँ से रिलीज होती है। यही CO2 gas, carbon dioxide gas पाव रोटी या फिर केक को फुलाने में मदद करती है। तो इनमें से सभी इसका राइट आंसर। धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? आपको याद रखना है ये वाला sodium carbonate dot ten H two O, C इसका राइट आंसर है। मान लो कभी एग्जाम में ये ना दे, सिर्फ ये वाला दे बिना वाटर मॉलिक्यूल का, तब आप इसको टिक करना। मान लो दोनों दे दे तब आप इसको टिक करना। ये बेकिंग सोडा है और ये देखो सोडियम सल्फेट डेकाहाइड्रेट या फिर हाइड्रेटेड सोडियम सल्फेट, इसको हम लोग बोलते हैं ग्लोबलर, ग्लोबर्स सॉल्ट। ठीक है, ग्लोबर्स सॉल्ट। तो थोड़ा सा ही अंतर है, यहाँ कार्बोनेट है, यहाँ सल्फेट है। सोडियम कार्बोनेट के अणु में जल का प्रतिशत मात्रा कितना होता है? सोडियम कार्बोनेट के एक अणु में, अब आपको ये पूरा लिखना पड़ेगा। इस पूरे का आप द्रव्यमान बताओ कितना होगा, तो कैलकुलेट करना पड़ेगा। सोडियम का ग्यारह होता है, परमाणु द्रव्यमान दो है, सोडियम का तेईस होता है, एक परमाणु का द्रव्यमान तो यहाँ दो है, तो ये छियालीस हो जाएगा। प्लस कार्बन के एक परमाणु, इसका द्रव्यमान बारह, ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान सोलह होता है, यहाँ तीन है तो ये अड़तालीस हो जाएगा। और ये एच टू है, एच टू ओ का होता है अट्ठारह, क्योंकि यह दस एच टू है तो एक सौ अस्सी। टोटल ऐड करते हैं, जीरो हो गया आठ, दो दस और छः सोलह, कैरी वन हो जाएगा, और ये आठ चार बारह तेरह और चार सत्रह और एक अट्ठारह, और फिर ये एक हमारा बचा हुआ है तो ये दो हो जाएगा, यानी दो सौ छियासी। टोटल आया दो सौ छियासी। तो दो सौ छियासी में पानी कितना है? दो सौ छियासी में पानी है एक सौ अस्सी, तो एक में कितना आ जाएगा, एक यूनिट में 180 बटे में दो सौ छियासी, हमें 100 में चाहिए, परसेंटेज में चाहिए तो 100 में निकालेंगे। इसको सॉल्व करके देखो, आंसर आएगा लगभग में 63%। ठीक है, लगभग 63%, 62.9 के समथिंग आता है, तो आप करके देख लेना। धोने के सोडा के उपयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सत्य है? ये घरों के साफ सफाई में यूज होता है, नाम से क्लियर है, धोने का सोडा सही है। जल की अस्थायी कठोरता को हटाने में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जल की जो परमानेंट हार्डनेस होता है उसको हटाने में ये यूज आ, आता है। कांच, साबुन और कागज उद्योगों में ये भी सही है, इनमें से सभी। तो उपयोग से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए आप इन उपयोग को याद रखें। कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल कहने का मतलब ये होता है C U S O four dot five H two O. जब क्रिस्टल बोलेगा यानी कि वाटर मॉलिक्यूल इसमें ऐड है, जुड़ा हुआ है। तो जब इसको गर्म करना, गर्म किया जाएगा तब ये नीले रंग से किस रंग में बदल जाएगा। अभी ये ब्लू कलर का है, जब इसको हीट किया जाएगा, ये जो मैं ऊपर ट्रायंगल बनाता हूँ इसका मतलब होता है हीट करना, तब यहाँ से जो वाटर मॉलिक्यूल है ये रिमूव हो जाएगा और ये हो जाएगा वाइट कलर का। श्वेत इसका राइट आंसर है। तो हाइड्रेटेड फॉर्म में ये ब्लू कलर का था, गर्म करने पर ये अनहाइड्रेटेड या डिहाइड्रेटेड हो जाएगा और ये हो जाएगा वाइट कलर का। ब्लू विट्रोल का रासायनिक सूत्र क्या है? यही blue vitriol C U S O four dot five H two O, D इसका राइट आंसर है। और एक होता है कैल्शियम सल्फेट, ये C S O four dot two H two O, इसको हम लोग बोलते हैं जिप्सम। जिप्सम अब देख लो कैल्शियम है, इसलिए हम ये भी बोलते हैं कि कैल्शियम का ये एक क्या है, ओड है, अयस्क है, कैल्शियम का अयस्क है जिप्सम। फार्मूला इंपॉर्टेंट है, साथ में ये ब्लू विट्रोल नीला थोथा का भी फार्मूला इंपॉर्टेंट है। तो ये नीला थोथा नीला कलर का होता है, इसको जब गर्म किया जाएगा तो यहाँ से वाटर रिमूव हो जाएगा और ये हो जाएगा वाइट कलर का। जब जिप्सम को 373 केल्विन पर गर्म करते हैं तब क्या बनता है? जिप्सम क्या होता है? ये होता है calcium sulphate, hydrated calcium sulphate C S O four dot two H two O. इसको 373 केल्विन पर, 373 केल्विन पर गर्म किया जाएगा, तब ये बनाता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। ठीक है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, इसे हम लोग बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। फिर इस प्लास्टर ऑफ पेरिस में अगर आप पानी डालोगे, ठीक है, यानी कि पानी के साथ रिएक्शन करवाओगे तो फिर से ये क्या बना लेगा, जिप्सम।
प्लास्टर ऑफ पेरिस के सफेद चूर्ण को जल में मिलाने पर एक ठोस पदार्थ बन जाता है। यह ठोस पदार्थ होता है, यह ठोस पदार्थ होता है जिप्सम। जिप्सम और डोलोमाइट ये कैल्शियम का ओर है, याद रखिएगा। जिप्सम और डोलोमाइट कैल्शियम का ओर है, अयस्क है। बॉक्साइट यानी कि A L two O three dot two H two O, ये देख लो एल्यूमिनियम नजर आ रहा है, तो ये एल्यूमिनियम का ओर है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का प्रचलित नाम क्या है? तो यह है प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसी प्लास्टर ऑफ पेरिस में जब पानी मिलाओगे तो बन जाएगा जिप्सम और इसका फॉर्मूला हो जाएगा C A S O four dot two H two O. Globular लवण, ग्लोबुलर सॉल्ट, इसका फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया, N A two S O four dot ten H two O. यहाँ से आप एस ओ फोर की जगह पर सी ओ थ्री कर दो तो हो जाएगा वॉशिंग सोडा। विरंजक चूर्ण C A O C L two और एक और क्या था, ब्लू विट्रोल, इसका क्या होगा, C U S O four dot five H two O. तो ये सारे फार्मूले इंपॉर्टेंट हैं। खिलौना बनाने, सजावट का सामान और सतह को चिकना बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज किया जाता है। कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवच से अभिक्रिया कर एक ऐसा गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है। इस विलयन में क्या होगा? चूने के पानी को दूधिया कर देती है। चूने के पानी यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सॉल्यूशन, जलीय विलयन दूधिया कर देती है तो कौन सा गैस होगा? CO2 होगा। यही आपस में रिएक्शन किया होगा और बनाया होगा कैल्शियम कार्बोनेट का व्हाइट पीपीटी, और इसी के कारण चूने का पानी दूधिया हो जाता है। लेकिन इसमें से बताइए कि कौन सा होगा। कैसे बताएंगे? कवच जो होता है अंडे का, ये बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। आपको पता है कार्बोनेट या फिर बाइकार्बोनेट जब एसिड के साथ रिएक्शन करेगा तब बनाएगा, तब रिलीज करेगा CO2 gas, यानी कि CO2 gas उत्पन्न होती है इसमें। और यही CO2 gas मैंने यहाँ पे रिएक्शन करवाया, बनाया कैल्शियम कार्बोनेट। तो देख लो इसमें से कौन सा अम्ल है। ये नहीं होगा, ये सॉल्ट है, ये भी सॉल्ट है, ये भी सॉल्ट है। बी इसका राइट आंसर HCl अम्ल है। क्विक सिल्वर किसे कहा जाता है? क्विक सिल्वर ये मरकरी को कहा जाता है, यानी कि पारा। इसका जो एटॉमिक नंबर होता है 80 होता है और सिंबल होता है Hg। Solder किसका मिश्र धातु है? सोल्डर यानी कि रांगा, जो इलेक्ट्रीशियन होता है वो यूज करता है इसको। तो ये शीशा और टीन का मिश्र धातु होता है, यानी कि पीबी और एसएन, लेड और टीन का। तांबा और जस्ता ये ब्रास होता है, तांबा और टीन ये ब्रॉन्ज होता है, और निकल क्रोमियम आयरन ये होता है, इससे बनता है स्टेनलेस स्टील। निम्नलिखित में से किसका उपयोग गंधीय सूचक के रूप में किया जाता है? गंधीय सूचक यानी कि ये ऐसा सूचक होता है जो अम्लीय या फिर क्षारीय प्रकृति का पता लगाता है। इसके गंध से पता चल जाता है कि अम्लीय माध्यम है या फिर क्षारीय माध्यम है। तो ये प्याज, वनीला और लौंग का तेल, इनमें से सभी इसका राइट आंसर है। ये तीनों आप याद रखना, एनसीईआरटी किताब में दिया हुआ है।
सभी अम्लों में कौन सा तत्व उपस्थित होता है? दुनिया का कोई सा भी अम्ल हो उसमें आपको H दिखेगा, यानी कि हाइड्रोजन इसका राइट आंसर है, क्योंकि अम्ल का डेफिनेशन ही होता है जो H प्लस दे दे एक्वस सोल्यूशन में। अगर H रहेगा तभी H प्लस देगा, अदरवाइज देगा ही नहीं, तो अम्ल होगा ही नहीं। निम्नलिखित में से कौन एक ऑक्सी अम्ल है? Hydrochloric acid HCl, silver nitrate AgNO3, glucose C6H12O6, nitric अम्ल फार्मूला HNO3। ऑक्सी अम्ल वो होता है जिसमें आपको ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, ऐसा अम्ल जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट हो। HCl में ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है तो ये नहीं होगा। AgNO3 ये अम्ल है ही नहीं, ये सॉल्ट है तो ये भी नहीं होगा। ग्लूकोज ना तो अम्ल है, ना ही क्षार है, ना ही लवण है, ये भी नहीं होगा। HNO3 ये एक मजबूत अम्ल है, प्रबल अम्ल है और इसके पास ऑक्सीजन भी है, तो ये नाइट्रिक अम्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा। मान लो किसी अम्ल में ऑक्सीजन नहीं है, जैसे कि ये देख लो HCl, इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रा अम्ल, ठीक है, हाइड्रा एसिड या फिर अनॉक्सी अम्ल। जिन अम्लों में ऑक्सीजन के अतिरिक्त अन्य तत्व के परमाणु उपस्थित होते हैं, यानी ऑक्सीजन तो नहीं होता लेकिन वो अम्ल है, ऑक्सीजन नहीं है लेकिन अम्ल है, उसे हम क्या बोलेंगे? अनॉक्सी अम्ल या फिर हाइड्रा एसिड, हाइड्रा अम्ल। जैसे कि HCl, HI, HBr, ये सब ऐसे अम्ल है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन, कॉपर सल्फेट फार्मूला होता है इसका CuSO4, जलीय विलयन है यानी कि ये एक्वस सॉल्यूशन है। कॉपर सल्फेट देखिए किससे बना होता है, ये एक सॉल्ट है, लवण है, तो ये अम्ल और क्षार से मिलकर बना होगा। ये कैल्शियम हाइड्रो, ये है copper hydroxide, sorry calcium hydroxide नहीं, कॉपर हाइड्रोक्साइड, ये एक क्षार है, बेस है। ये रिएक्शन करता है H2SO4 से, ये एक अम्ल है और यहाँ से बनाएगा CuSO4 का ये एक्वस सॉल्यूशन है। अब देखो ये जो H2SO4 है ये एक स्ट्रॉन्ग एसिड है यानी कि प्रबल अम्ल है, और ये कॉपर हाइड्रोक्साइड ये क्या है, एक वीक बेस है। तो बेस जो है कमजोर है, अम्ल जो है वो मजबूत है, तो जो सॉल्ट होगा ये स्लाइटली एसिडिक हो जाएगा यानी कि अम्लीय हो जाएगा। अगर ये अम्लीय है, नीले लिटमस को लाल में परिवर्तित कर देगा। क्यों? क्योंकि ये स्लाइटली एसिडिक है। यदि हम धावन सोडा की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं और इसमें लगभग एक एम एल तनु HCl अम्ल मिलाते हैं तो हम क्या देखते हैं? धावन सोडा बोले तो सोडियम कार्बोनेट NaCO3, इसमें हम क्या मिलाएंगे? HCl मिलाएंगे। अब देख लो बाइकार्बोनेट या फिर कार्बोनेट अम्ल से अभिक्रिया करता है तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? CO2। तो CO2 गैस तेज बुदबुदाहट के साथ निकलती है। निम्न में से कौन सा घोल क्षारीय है? ये जो आप ब्रैकेट देख रहे हो इसको बोलते हैं कंसंट्रेशन, ठीक है, कंसंट्रेशन, सांद्रता। तो जब कोई घोल न्यूट्रल होता है उसमें H प्लस आयन का कंसंट्रेशन ये होता है दस पे पावर माइनस सात मोल पर लीटर।
और OH माइनस का कंसंट्रेशन भी इतना ही होता है, बराबर होता है दस पे पावर माइनस सात मोल पर लीटर। मान लो घोल जो है एसिडिक है, तब क्या हो जाएगा, H प्लस आयन का कंसंट्रेशन हो जाएगा दस पे पावर माइनस सात मोल पर लीटर से ज़्यादा, यानी कि एक लीटर सोल्यूशन में H प्लस आयन का अमाउंट होगा दस पे पावर माइनस सात मोल। अगर मान लो सोल्यूशन बेसिक, बेसिक है, तब ये H प्लस आयन का कंसंट्रेशन ये दस पे पावर माइनस सात मोल पर लीटर से कम होगा। तो हमारे केस में क्षारीय बोल रखा है, तो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो एक तो पीएच होता है कि पीएच मान देकर के पूछ लिया जाता है कि कौन अम्लीय है और क्षारीय है, और आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है। साधारण नमक का पीएच कितना होता है? साधारण नमक बोले तो NaCl सोडियम क्लोराइड, ये सात होता है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि जो साधारण नमक होता है ये कौन से एसिड कौन से बेस से मिलकर बना होता है, तो ये बनता है, बेस होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH और एसिड होता है HCl। दोनों ही स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसीलिए इसका पीएच सात होता है। पीएच बराबर एक फॉर्मूला आपसे पूछा है इसमें, minus log H plus ion का कंसंट्रेशन, इसके जगह पर पीओएच भी आप लिख सकते हो, माइनस लॉग OH माइनस का कंसंट्रेशन, ठीक है, तो माइनस लॉग H प्लस, क्योंकि पीएच पूछा है, अगर पीओएच पूछता तो ये हम आंसर करते हैं। बस आप फॉर्मूला इसको रट कर रखो, हो गया, और कुछ नहीं करना है। कमरे के तापमान पर बोले तो 25 डिग्री सेल्सियस पर पीएच प्लस पीओएच का मान कितना होता है, ये आप याद रख सकते हैं। पीएच और पीओएच का वैल्यू होता है सेवन, सम करने पर, माफ कीजिएगा फोर्टीन, चौदह, तो सी इसका राइट आंसर होगा। मान लो किसी सोल्यूशन का पीएच सात है तो इसका पीओएच कितना हो जाएगा, चौदह में से घटा दोगे। मान लो अगर छः है तो पीओएच कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस पर इस दोनों का सम 14 ही आएगा। और टेम्परेचर चेंज के साथ पीएच स्केल चेंज होता है, लेकिन ये बहुत ही कम होता है, इसलिए हम इग्नोर करके चलते हैं और हम 25 डिग्री सेल्सियस पर ही बात करते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का जो पीएच होता है ये होता है 10, यानी कि इसका पीओएच कितना हो जाएगा, चौदह, सॉरी चार। अम्ल और क्षारक वह पदार्थ है जो जलीय घोल में क्रमशः हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन देता है, ये किसका सिद्धांत है? तो हम लोगों को तो पता ही है कि अम्ल जलीय घोल में हाइड्रोजन आयन देगा और क्षारक ये हाइड्रोक्साइड आयन देगा। तो ये किसने ये सिद्धांत दिया था? ये दिया था आर्हेनियस ने, ठीक है, आर्हेनियस नामक वैज्ञानिक ने। निम्नलिखित में से किसे आप एक प्रोटॉन कह सकते हैं? तो ये हो जाएगा हमारा H प्लस। ये क्या है? ये एक प्रोटॉन है। कैसे प्रोटॉन है? देखिए, हाइड्रोजन में आपको क्या-क्या मिलेगा? इस हाइड्रोजन में आपको एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा, एक प्रोटॉन मिलेगा, और न्यूट्रॉन तो इसमें होता ही नहीं है, ठीक है, जीरो न्यूट्रॉन। इसमें से भी इलेक्ट्रॉन निकलकर बाहर चला गया, इलेक्ट्रॉन निकलकर बाहर चला गया, तभी तो ये एक प्लस आया है। इलेक्ट्रॉन निकलकर जब बाहर चला गया, अब इसके पास बचा ही क्या? न्यूट्रॉन तो पहले भी नहीं था, इलेक्ट्रॉन चला ही गया, बचा प्रोटॉन, इसीलिए हम H plus को प्रोटॉन बोलते हैं। उस पदार्थ को क्या कहते हैं जो किसी दूसरे पदार्थ को प्रोटॉन देने की क्षमता रखता है? उस पदार्थ को हम लोग अम्ल बोलते हैं। जैसे HCl है, ये क्या देगा? ये अम्ल है, तो ये क्या देगा? H plus देगा। जिसको भी जरूरत होगा उसको ये H plus देगा, तो H plus ही तो प्रोटॉन है, तो प्रोटॉन देने की क्षमता रखने वाले को हम लोग अम्ल बोलते हैं। अगर किसी विलयन का पीएच मान पाँच से बढ़कर सात हो जाए तो विलयन की अम्लता पाँच से सात हो गया, पीएच मान बढ़ गया, यानी कि जो अम्लता है वो घट जाएगी, तो बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी तो पहले ही काट दो। अब देखो एक यूनिट से अगर बढ़ता पीएच मान, तब हम बोलते हैं अम्लता दस गुना कम हो जाएगी। अगर दो यूनिट से बढ़ा तब सौ गुना कम हो जाएगी, अगर तीन यूनिट से बढ़ा तो हजार गुना कम हो जाएगी। अब देख लो आपके केस में पाँच से सात हुआ है, दो यूनिट से बढ़ गया है, दो यूनिट से बढ़ गया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा कि अम्लता पहले के सौ गुना कम हो जाएगी, यानी कि सी इसका राइट आंसर, सॉरी बी इसका राइट आंसर, ठीक है, सौ गुना कम हो जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। पीएच वैल्यू अगर एक यूनिट से बढ़ेगा तो जो H plus आयन का कंसंट्रेशन होता है वो फैक्टर ऑफ टेन से डिक्रीज कर जाता है, यानी दस के फैक्टर से कम हो जाएगा। यानी कि जो H plus आयन का जो कंसंट्रेशन है वो पहले का एक बट्टा सौ हो जाएगा, ठीक है। जब पाँच था उसका एक बट्टा सौ हो जाएगा पीएच सात होने पर। ये इस सवाल का मतलब है। निम्नलिखित में से कौन गलत है? क्षार मिथाइल ऑरेंज, ऑरेंज को पीला कर देता है। ये मिथाइल ऑरेंज, फिनोल्फ्थलीन, ये सब क्या है? सिंथेटिक इंडिकेटर है, एसिड बेस का पता लगाता है। तो क्षार मिथाइल ऑरेंज को पीला कर देता है, तो ये बिल्कुल सही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। अम्ल मिथाइल ऑरेंज को लाल कर देता है, ये भी सही है। मिथाइल ऑरेंज को पीला कर देगा क्षार और लाल कर देगा अम्ल। अम्ल से फिनोल्फ्थलीन का रंग नहीं बदलता। जो फिनोल्फ्थलीन होता है ये कलरलेस होता है, इसका जो विलयन होता है कलरलेस होता है। अगर आप उसमें एसिड डाल भी दो तो कलर चेंज नहीं होगा, यानी फिनोल्फ्थलीन विलयन से हमें अम्ल के बारे में पता नहीं चल नहीं चल सकता क्योंकि वो अपना कलर को चेंज नहीं करता है, तो ये भी सही है। और हाँ, अगर क्षार डाल दो उसमें तब उसका कलर पिंक हो जाएगा, यानी कि गुलाबी हो जाएगा। तो इसमें लिखा है कि हरा कर देता है, तो ये गलत है। डी इसका राइट आंसर होगा। किसके सिद्धांत के अनुसार क्षारक वह पदार्थ है जो किसी दूसरे पदार्थ से प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता रखता है? थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था जो प्रोटॉन है H plus है, ये जो देता है वो क्या होता है? एसिड होता है। और जो इसको एक्सेप्ट करता है, इसको एक्सेप्ट करता है वो क्या होगा? बेस होगा, यानी कि क्षार होगा। ये जो थ्योरी है, ये जो कॉन्सेप्ट है, ये दिया था ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी ने। दो साइंटिस्ट है, ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी।
इन्होंने कहा था कि जो पदार्थ प्रोटॉन देगा वो अम्ल होगा, जो लेगा वो क्षार होगा। निम्नलिखित में से कौन गलत है? सभी क्षारक जल में विलय नहीं होते, तो ये बिल्कुल सही है। जैसे कि जेड एन ओ धातु का ऑक्साइड बेसिक होता है, तो ये भी क्या है, क्षारक है। A L two O three ये भी क्षारक है, लेकिन ये सब जल में नहीं घुलता है, तो ये हमारा सही है। सभी क्षारक जल में विलय नहीं होते। जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं, ये भी सही है। जो क्षारक जल में घुल गया उसे हम क्षार कहेंगे, अल्कली बोलेंगे, यानी जो बेस डिजॉल्व हो गया वाटर में उसे हम अल्कली बोलेंगे। जैसे Na2O, जैसे CaO, calcium oxide, sodium oxide, MgO, magnesium oxide, ये सब जल में घुलता है। जल में घुलने के बाद ये बनाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये बनाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये बनाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इस सबको हम बोलेंगे अल्कली यानी कि क्षार, तो ये सही है। सभी क्षारक क्षार कहलाता है, तो ये हो, हमारा हो गया गलत। सभी क्षारक क्षार नहीं कहलाएगा, जो क्षारक जल में घुलेगा वही क्षार कहलाएगा, और सभी क्षार क्षारक कहलाता है, ये सही है। ये सब क्या है? ये सब अल्कली है, क्षार है, लेकिन क्षारक भी तो है। क्षार तो इसलिए है क्योंकि ये क्षारक जल में घुल रहा था। तो ये क्वेश्चन थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सी इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा क्षारक क्षार भी है, यानी कौन सा इसमें से बेस बताना है कि अल्कली भी है। ZnO, ठीक है, ये बेस है बट अल्कली नहीं है, ये बेस है लेकिन अल्कली नहीं है, ये बेस है लेकिन अल्कली नहीं है क्योंकि ये जल में घुलनशील नहीं है। डी हमारा राइट आंसर, ये हो जाएगा हमारा अल्कली यानी कि क्षार। निम्नलिखित में से कौन एक कास्टिक सोडा है जिसका उपयोग साबुन बनाने में और पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में किया जाता है? कास्टिक सोडा होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? दूध का पीएच सिक्स पॉइंट एट होता है, तो ये सही है। मानव रक्त का पीएच सेवन पॉइंट फोर होता है, ये भी सही है। मानव लार का पीएच सिक्स पॉइंट फोर होता है, ये भी सही है। ब्लैक कॉफी का पीएच दस होता है, ये गलत है। ब्लैक कॉफी का पीएच होता है फाइव पॉइंट जीरो। तो जितने भी यहाँ पर पीएच वैल्यू दे रखा है ये एनसीईआरटी की किताब में दे रखा है, ठीक है। एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ के बुक में ये दे रखा है। किसी और किताब में अगर इसके जगह पीएच वैल्यू कुछ और लिखा हो तो, तो ये हो सकता है कुछ और लिखा हो, लेकिन एनसीईआरटी में जो है उसी को लेकर हमें चलना होगा। तो इस सवाल का आंसर डी हो जाएगा क्योंकि ये गलत है। पोटास एलम के सूत्र, पोटास एलम के एक सूत्र इकाई में जल का कितना अणु उपस्थित होता है? पोटास एलम, तो ये होता है चौबीस।
फॉर्मूला देखिए क्या होता है पोटास एलम का, K two S O four dot A L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O. ये होता है पोटास एलम। 24 आपको मॉलिक्यूल मिलेगा पानी का, जल का। पोटेशियम सल्फेट, एल्यूमिनियम सल्फेट और वाटर। पोटेशियम नाइट्रेट यानी कि के एन, के एन ओ थ्री, ठीक है, के एन ओ थ्री का उपयोग निम्न में से किसमें किया जाता है? गन पाउडर बनाने में, आतिशबाजी के सामान बनाने में, उर्वरक के रूप में, मांस मछली के संक्षारण में। तो हमारा आंसर ए बी सी ये सब में किया जाता है, डी में नहीं किया जाता। यहाँ थोड़ा सा करेक्शन कर लो, किसमें नहीं किया जाता होना चाहिए, किसमें नहीं किया जाता, तो डी हमारा होगा मांस मछली के संक्षारण में, इसमें नहीं किया जाता, बाकी इस तीनों में किया जाता है। उस विलयन को क्या कहते हैं जिसमें कम मात्रा में अम्ल या क्षार मिलाने पर उसका पीएच मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, उसे हम लोग कहेंगे बफर सॉल्यूशन, बफर विलयन। एक बफर विलयन हमारा ब्लड है। हम इतने सारे खट्टे पदार्थ खाते हैं लेकिन हमारे ब्लड का पीएच जो है वो चेंज नहीं होता है। इसका कारण है कि ब्लड जो है हमारा वो बफर विलयन है। ठीक है, याद रखिएगा, बफर सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन होता है जिसमें अगर आप कम अमाउंट में एसिड या बेस मिला दे तो उसका पीएच पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। निम्नलिखित में से किसे एक सार्वत्रिक सूचक कहा जाता है? तो यह है पीएच स्केल। ये बहुत सारे सिंथेटिक इंडिकेटर से मिलकर बना होता है पीएच स्केल, इसे हम लोग यूनिवर्स, यूनिवर्सल इंडिकेटर बोलते हैं। निम्नलिखित में से किसका पीएच मान गलत है? शराब का पीएच ये होता है 3.0 से 3.4, चूने का पानी यानी कि चूने का पानी बोले तो लाइम वाटर, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो 10.5 होता है इसका पीएच। समुद्र का पानी 7.8, सिरका, सिरका का होता है 3.0। अगेन ये सब आपके एनसीईआरटी के आ, बुक में है, तो डी इसका राइट आंसर है। सिरका में होता है एसिटिक एसिड C H three C O H और इसका पीएच होता है 3.0 यानी कि 3। पीएच स्केल के बारे में सबसे पहले किसने पता लगाया? तो ये जो वैज्ञानिक थे इनका नाम है सोरेनसन। वन एम एच सी एल विलयन का पीएच मान लगभग कितना होता है? वन एम एच सी एल कहने का मतलब ये हुआ कि कोई विलयन है, कोई विलयन है, इसके एक लीटर में एच सी एल एक मोल है, तब इस विलयन का पीएच मान कितना होगा? ये इस सवाल का मतलब है। मान लो टू एम एच सी एल होता तब हम ये बोलते हैं कि एक लीटर विलयन में, सॉल्यूशन में दो मोल HCl है। तो इसका सिंपल मतलब ये होता है, कैपिटल एम का मतलब कि एक लीटर सोल्यूशन में कितना मोल सल्यूट प्रेजेंट है। तो सल्यूट हमारे केस में HCl है, तो हम बोलेंगे कि एक लीटर सोल्यूशन में एक मोल HCl present है। तो उस विलयन का पीएच मान कितना होगा? उस विलयन का पीएच मान होगा जीरो। ठीक है, ये आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, एक शिक्षक studytube education YouTube channel के किसी स्टूडेंट से पूछते हैं कि जब एक बर्तन में रखे तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के दानेदार जिंक का टुकड़ा डाला जाता है तब एक रंगहीन गंधहीन गैस निकलती है और इसके नज़दीक जलती मोमबत्ती को ले, ले जाया जाता है, तब यह गैस फटफट यानी कि पॉप ध्वनि के साथ जल उठती है। अगर वो स्टूडेंट आप थे तो इसका उत्तर आपने क्या दिया? सवाल कुछ ऐसा है कि जिंक का टुकड़ा है इसमें, ठीक है, जिंक का टुकड़ा है, इसमें डाला डाइल्यूट HCl, तनु HCl बोल रखा है, सॉरी H2SO4 बोल रखा है, इसमें H2SO4 डाला तो देखो जिंक क्या है, मेटल है, क्या डाला इसमें, एसिड डाला, क्या बनेगा, मेटल सॉल्ट बनेगा, और कौन सी गैस उत्पन्न होगी, हाइड्रोजन गैस, यानी कि Zn plus H2SO4 ZnSO4 hydrogen gas उत्पन्न होगी। तो हाइड्रोजन गैस है ये जलने में सहायता करता है, ये हेल्प करता है। हाइड्रोजन गैस के नज़दीक अगर आप जलती हुई आग ले आओ तो ये हाइड्रोजन गैस उसमें जल उठेगी। तो ये जो गैस है ये है हाइड्रोजन। मान लीजिए इस कंटेनर में आ, होता कैल्शियम कार्बोनेट CoCO3, अब हम इसमें डालते हैं H2SO4, तो अब क्या होता, अब ये क्या है, कार्बोनेट, और ये क्या है, एसिड। तो कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट एसिड से रिएक्शन करके कौन सी गैस उत्पन्न करती है, CO2 gas. ऐसे केस में अगर आप मोमबत्ती को लाते इसके नज़दीक तो वो बुझ जाती, ठीक है, बुझ जाती, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ना ही जलती है ना ही जलने में मदद करती है, लेकिन हाइड्रोजन गैस तो जलती है। तो ये दोनों ही सवाल यहाँ से बनाए जा सकते थे, दोनों में ही आपको अम्ल नजर आता, लेकिन एक में मेटल नजर आता, एक में मेटल कार्बोनेट या फिर बाइकार्बोनेट नजर आता। निम्नलिखित में से गलत कथन को चुने। सभी धातुएं तनु अम्ल से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, तो ये सही है। सभी धातुएं क्षार से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, सभी धातुएं क्षार से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, तो ये गलत है। धातुएं क्षार से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न नहीं करते, लेकिन कुछ कुछ धातु करते हैं, इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कुछ धातुएं क्षार से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, ये सही है।
अगला है one M N O H sodium hydroxide का पीएच मान चौदह होता है, तो ये हमारा करेक्ट है। Again one M N O H का मतलब समझ गए कि अगर एक लीटर सोल्यूशन है तो इसमें एक मोल सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये होता है इसका मतलब। अगर मान लो दो एम होता तो कैपिटल एम, तब हम बोलते हैं कि एक लीटर सोल्यूशन में दो मोल एच सी एल है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। निम्नलिखित में से कौन एक दर्द निवारक यानी कि पेन किलर दवा है? एंटासिड ये अपच का इलाज करता है, यानी कि जब हाइपर एसिडिटी हमारे पेट में होता है तब एंटासिड दिया जाता है, तो ये तो होगा नहीं। एनाल्जेसिक ये हमारा सही आंसर है, ये पेन किलर है, दर्द निवारक दवा का ये टाइप है एनाल्जेसिक। एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक आप स्किन पे लगाते हो जिसको आप मरहम बोलते हो। मान लो आपकी स्किन पे घाव वगैरह हो गया तो उस पर बैक्टीरिया ना लगे, उस पर किसी प्रकार का कोई अदर माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना पनपने लगे, इसलिए हम क्या करते हैं उसमें मरहम लगाते हैं स्किन पे, वो होता है एंटीसेप्टिक। तो एंटीसेप्टिक ये कोई एक एंटीसेप्टिक हो गया या फिर एंटासिड हो गया, एनाल्जेसिक हो गया या फिर इनमें से कोई भी हो गया, ये किसी एक दवा का नाम नहीं है, ये एक टाइप है। अब एंटीसेप्टिक में बहुत तरह के दवा आते हैं, तो ये एक टाइप है। अगला है दस M L N O H विलयन को पूरी तरह से उदासीन करने के लिए आठ एम एल एच सी एल दिया जाता है, तो बीस M L N O H विलयन को उदासीन करने के लिए कितना, आ, कितनी मात्रा में एच सी एल चाहिए होगा? दस एम एल को न्यूट्रलाइज करने के लिए आठ एम एल एच सी एल चाहिए, तो एक एम एल को न्यूट्रलाइज करने के लिए आठ बटे में दस, तो बीस एम एल को न्यूट्रलाइज करने के लिए आठ बटे में दस गुने में बीस, बस ये यूनिटरी मेथड लगाना था आपको। सोलह एम एल हमारा राइट आंसर होगा, सोलह एम एल एच सी एल चाहिए हमें। प्लास्टर ऑफ पेरिस को आर्द्ररोधी बर्तन में रखा जाता है क्योंकि, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला बताइए, C A S O four half H two O, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। इसको हम लोग ऐसे कंटेनर में रखते हैं जिसमें नमी ना आ पाए, आर्द्र रोधी यानी कि मॉइस्ट प्रूफ बर्तन में रखते हैं। इसका कारण ये होता है कि अगर प्लास्टर ऑफ पेरिस में अगर आप वाटर मिला दें तो ये उसके बाद ये जिप्सम बना लेगा, जिप्सम यानी कि C A S O four dot two H two ये बना लेगा, और ये कठोर पदार्थ होता है। तो देख लो ऑप्शन पढ़ते हैं, यह जल को अवशोषित कर कठोर पदार्थ बनाएगा तो ये सही है, क्योंकि यह जल के संपर्क में आने पर जिप्सम में बदल जाएगा तो ये भी सही है। जल को अवशोषित कर यह अनुपयोगी हो जाएगा, तो अगर ये जिप्सम बन गया कंटेनर के अंदर कठोर पदार्थ बन गया तो फिर ये बेकार हो जाएगा, तो ये सही है, इनमें से सभी इसका राइट आंसर है। तो ध्यान रखिएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस में पानी मिलाने पर यह कठोर पदार्थ बन जाता है। क्षारकीय लवण बना होता है, ये लवण है, साथ में इसके पास है कैसा नेचर, बेसिक नेचर है, यानी कि क्षारकीय है। तो लवण बनता है एसिड प्लस बेस से, क्योंकि ये क्षारकीय है यानी कि बेस मजबूत होगा, अम्ल कमजोर होगा। तो देख लो मजबूत क्षार से कमजोर अम्ल से, बी इसका राइट आंसर है। मान लो एसिडिक होता तो अम्ल मजबूत होता, क्षार कमजोर होता। ये दे रखा है आपको calcium sulphate dot X H two O plus Y H two O और ये बनाता है calcium sulphate dot Z H two O. तो बताइए इसका मान क्या होगा, square root of X plus Y plus Z. तो देखिए ये क्या है, जेड क्या होगा यहाँ पे, ये आपको पता चल रहा होगा कि ये क्या है, जिप्सम। जिप्सम में यहाँ पे क्या होता है, दो होता है। फॉर्मूला में लिखता हूँ यहाँ पे C S O four dot two H two O. उसके बाद ये है plaster of Paris, C A S O four dot half H two O. यहाँ से हमको बनाना है जिप्सम। बताइए इसमें कितना वाटर मॉलिक्यूल ऐड करना पड़ेगा, हमें यहाँ दो वाटर मॉलिक्यूल चाहिए, तो यहाँ पर three by two H two O. C S O four, यहाँ पर C S O four, water molecule यहाँ दो मॉलिक्यूल चाहिए, तो यहाँ पे हाफ मॉलिक्यूल और यहाँ पे थ्री बाई टू मॉलिक्यूल, ये इसको हम जोड़ेंगे तो ये टू मॉलिक्यूल आ जाएगा। तो x का मान हो गया हमारा हाफ, x का मान हो गया हाफ, y का मान थ्री बाई टू, z का मान टू, तो इसका स्क्वायर रूट आ जाएगा दो, चार का स्क्वायर रूट दो, तो बी इसका राइट आंसर। कठोर जल को मृदु करने के लिए निम्न में से किस यौगिक का उपयोग किया जाता है, यानी कि हार्ड वाटर को सॉफ्ट करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो ये है N A two C O three dot ten H two O, यानी कि सोडियम कार्बोनेट। तो ए इसका right answer sodium carbonate. PH मान से संबंधित सही सेट चुने। छोटी आंत 7.4, टूथपेस्ट 8.0, टमाटर जूस 4.2। तो ये सभी सही है, ठीक है। ए बी सी ये तीनों ही करेक्ट है। ये सारे वैल्यू आपको याद रखने पड़ेंगे, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये चैप्टर हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है 100 एमसीक्यू करने के बाद। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए हमारे नए लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगले चैप्टर में। Thank you so much.